AZAMGARH के DEOGAON KOTWALI क्षेत्र के दो गांवों में BABA SAHEB BHIMRAO AMBEDKAR की मूर्ति तोड़ने का मामला सामने आया है, जिसके बाद इलाके में भारी तनाव बना हुआ है। सूत्रों के मुताबिक बताया जा रहा है कि मंगलवार यानी कि आज सुबह जब ग्रामीण घरों से बाहर निकले तो उन्होंने देखा कि अराजक तत्वों ने दोनों मूर्तियों से सिर को तोड़ दिया है और उनकी प्रतिमा को भी क्षतिग्रस्त कर दिया। इस घटना की सूचना मिलते ही सैकड़ों लोग जमा हो गए। वहीं घटना की सूचना पुलिस को भी दी गई, जिसके बाद पुलिस फोर्स के साथ एस पी सिटी और सी ओ भी मौके पर पहुंचे। साथ ही आंबेडकर प्रतिमा को क्षतिग्रस्त देख पुलिस और प्रशासन के हाथ पांव फूलने लगे। वहीं BAHUJAN समाज पार्टी के नेता भी पहुंचे और अराजक तत्वों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने लगे। किसी तरह से दोनों स्थानों पर आक्रोशित गांव वालों को समझा बुझाकर अधिकारियों ने शांत कराया और आश्वासन दिया कि क्षतिग्रस्त प्रतिमा के स्थान पर जल्द ही नई प्रतिमा की स्थापना के साथ अराजक तत्वों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। Bureau report, National India News.
Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।